जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं the army boy YouTube channel. आज की क्लास आर्मी के लिए स्पेशल होने वाली है, आर्मी के सभी ट्रेड के लिए। आज हम TOP-100 GK और जीएस के मिक्सिंग प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे, जिसमें से आपके लिए जो टारगेट रहेगा आज 85 क्वेश्चन का टारगेट रहने वाला है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाले हैं। सभी क्वेश्चन आपको हिंदी और इंग्लिश में देखने को मिल जाएंगे। और याद रखें, हमारी ये लाइव क्लास होती है हर शाम 6 बजे होती है और हर मंडे को आपका अब जो है प्रैक्टिस सेट आपका रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, सार्स का फुल फॉर्म क्या होती है? सार्स की फुल फॉर्म क्या होती है? तो सार्स आपका होता क्या है सबसे पहले आपको बताना चाहिए, ये आपका विषाणु यानी वायरस होता है, ठीक है, एक प्रकार का वायरस होता है जिसकी फुल फॉर्म जो होती है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, इसकी फुल फॉर्म होती है। फिर से याद रखते हैं, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जो होती है सार्स की फुल फॉर्म आपकी होती है। क्वेश्चन नंबर 2 है, ऋग्वेद में अघन्य वध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? रिंग शब्द, ऋग्वेद में अघन्य शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो किसके लिए किया जाता है? गाय के लिए किया जाता है, क्योंकि गाय की पूजा हम करते हैं और ऋग्वेद आपके हिंदू धर्म से ही संबंधित है, तो गाय का वध नहीं किया जाता। क्वेश्चन नंबर 3 है, न्यूमिस्मेटिक्स किसका अध्ययन है? न्यूमिस्मेटिक्स जो है ये किसका अध्ययन होता है? न्यूमिस्मेटिक्स इज स्टडी ऑफ, तो इसका किसका अध्ययन किया जाता है? सिक्कों और धातुओं का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, विक्रम संवत कब आरंभ हुआ था? विक्रम संवत जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी 57 ईस्वी पूर्व जो है विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करी थी? Who founded the Vikramshila university? तो राइट आंसर रहेगा धर्मपाल द्वारा जो है किसकी स्थापना करी गई थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी गई थी। क्वेश्चन नंबर 6 है, कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? तो किसके समकालीन थे? बाबर के समकालीन थे। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? Largest fresh water lake in the world. तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए सुपीरियर झील जो है ये सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। क्वेश्चन नंबर 8 है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के अस्थायी, ठीक है, अस्थायी यानी टेम्परेरी अध्यक्ष प्रेसिडेंट कौन थे? तो कौन थे? डॉक्टर सत्यानंद सिन्हा जो थे ये अस्थायी अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, फ्लाइंग सिख के उपनाम से किसे जाना जाता है? फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? जी मिल्खा सिंह को नहीं, मिल्खा सिंह को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? रग्बी फुटबॉल में what is the number of the players on each side in rugby football? तो संख्या कितनी होती है? पंद्रह संख्या होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? यहां पर स्थायी अध्यक्ष आपका परमानेंट प्रेसिडेंट ऑफ पूछा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के। तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत और पाकिस्तान का विभाजन जो है माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम विभाजन कब हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? सूरत अधिवेशन में प्रथम विभाजन हुआ था कब? उन्नीस सौ सात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया था? गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसने लिखा था? बाल गंगाधर तिलक ने लिखा था। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। राक्षसी तांगड़ी या फिर तालीकोटा या फिर बन्नी हट्टी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो आप जानते हैं सिर्फ तालीकोटा युद्ध के, तो इस तालीकोटा युद्ध को बन्नी हट्टी युद्ध और राक्षसी तांगड़ी भी कहा जाता है, ठीक है, राक्षसी तांगड़ी भी कहा जाता है। और ये आपका तालीकोट का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, ठीक है, पंद्रह सौ पैंसठ में तालीकोटा का युद्ध हुआ था। राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध द्वारा पहला उपदेश कहां पर दिया गया था? सारनाथ में दिया गया था। और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुमताज महल का असली नाम क्या था? What is the real name of the Mumtaz Mahal? Mumtaz Mahal का असली नाम क्या था? बानो बेगम, ठीक है, अर्जुनुमंद, ठीक है, अजीब सा नाम है, अर्जुनुमंद बानो बेगम जो था ये मुमताज महल का असली नाम था। और मुमताज महल की मां का नाम क्या था? दीवानजी बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहां पर स्थित है? भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहां पर स्थित है? तो ये आपका कहां पर स्थित है? वाराणसी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 21 है, सूर्य एवं पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी जिसे हम उपसौर कहते हैं किस दिन होता है? सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम यानी सबसे कम दूरी जिसे हम उपसौर कहते हैं ये कब होता है आपका? तो ये आपका 3 जनवरी को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी सूर्य से अपने अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो सबसे अधिक दूरी पर होती है 4 जुलाई को, ठीक है, 4 जुलाई को सबसे अधिक दूरी पर होती है पृथ्वी सूर्य से, और इसे क्या कहा जाता है? इसे अपसौर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या है? What is the best conductor of electricity? तो इलेक्ट्रिसिटी का बेस्ट कंडक्टर जो होता है आपका चांदी होती है, पर प्रयोग नहीं किया जाता क्योंकि चांदी महंगी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिबल का प्रयोग किसके मापने के लिए किया जाता है? डेसिबल का प्रयोग किसके मापने के लिए किया जाता है? ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। भारत का राष्ट्रीय खेल किसे माना जाता है? भारत का राष्ट्रीय खेल किसे माना जाता है? तो नेशनल गेम है इंडिया का फुटबॉल, माफ करें हॉकी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिए आपको बताना है, दो देशों का नाम बताना है जिसका राष्ट्रीय खेल फुटबॉल है, और वैसे मान्यता संविधान द्वारा राष्ट्रीय खेल को मान्यता प्राप्त नहीं है भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामासूत्र के लेखक कौन है? कामासूत्र के लेखक कौन है? Who is the author of the Kamasutra? तो किसके द्वारा लिखी गई थी? वात्सायन द्वारा लिखी गई थी कामासूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट, मानव शरीर की सबसे छोटी अंतस्त्रावी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर की सबसे छोटी, ठीक है, बाह्य और अंतस्त्रावी ये दोनों में सबसे छोटी है कौन सी? पिट्यूटरी ग्रंथि, ठीक है, पिट्यूटरी यानी पीयूष ग्रंथि जो है आपकी मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। तंत्रिका ऊतक की इकाई क्या है? तंत्रिका ऊतक की इकाई क्या होती है? Functional unit of the nervous system. Nervous system की यूनिट क्या होती है? न्यूरॉन आपकी होती है। क्वेश्चन नंबर 30 है, पोलियो वैक्सीन की खोज किसने करी थी? Who discover the polio vaccine? Polio vaccine की खोज किसके द्वारा करी गई थी? जोनास सॉक, जोनास सॉक द्वारा करी गई थी, ठीक है, जोनास सॉक द्वारा पोलियो वैक्सीन की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालाजार रोग किसके कारण होता है? कालाजार रोग किसके कारण होता है? तो ये आपका प्रोटोजोआ द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहां पर स्थित है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहली महिला कौन थी? तो पहली महिला थी आपकी Devika Rani. Option number B right रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, डीएनए की द्विकुंडलीय संरचना मॉडल, जिसे हम डबल हेलिक्स मॉडल कहते हैं, को किसने प्रतिपादित किया था? डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वॉटसन एवं क्रिक ने दिया था। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल गैस किसका संयोजक होता है? जो जल गैस होता है ये किसका संयोजक होता है? CO और H2 का संयोजक होता है, ठीक है, CO और H2 का संयोजक होता है क्या? जल गैस। क्वेश्चन नंबर 26 है, भिलाई इस्पात संयंत्र किसकी सहायता से स्थापित किया गया था? भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के साथ करी गई थी या किस देश के द्वारा करी गई थी? रूस के साथ करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? सी नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर अठतीस है, सारगैसो सागर किस महासागर में स्थित है? फिर से सुन ले, सारगैसो सागर किस महासागर में स्थित है? तो ये आपका उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है सारगैसो सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन अधिनियम को मिनी संविधान कहा जाता है? किस संशोधन को मिनी संविधान कहा जाता है? तो आपका बत्तालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1976 में। बत्तालीसवां संविधान संशोधन जो कि 1976 में हुआ था, इसे क्या कहा जाता है? मिनी संविधान भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाचीगम नेशनल पार्क कहां पर स्थित है? Dachigam national park is located, तो ये कहां पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? महात्मा गांधी जो है ये दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे?
तो 1915 में लौटे थे। क्वेश्चन नंबर 42 है, गुरु शिखर किस पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है? गुरु शिखर किस पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है? Guru Shikhar is the highest peak on which range? तो ये किसकी सबसे ऊंची चोटी है? अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावणी किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? Lavani is a famous folk dance of which state? तो कहां का है? महाराष्ट्र का है। क्वेश्चन नंबर 44 है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर है ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परम शून्य ताप का मान कितना होता है? तो परम शून्य तापमान होता है 200 माइनस दो सौ डिग्री क्या होता है सेल्सियस आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुओं का राजा किसे कहा जाता है? धातुओं का राजा किसे कहा जाता है? किंग ऑफ मेटल्स कहा जाता है सोने को। धातुओं का राजा सोने को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल किसका मिश्र धातु होता है? जो ब्रॉन्ज होती है यानी पीतल होता है, ये किसका मिश्र धातु होता है? तांबा और जस्ता का मिश्र धातु होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहां पर स्थित है? Where is the Vivekananda rock memorial located? तो ये आपका कहां पर स्थित है? कन्याकुमारी तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान का प्रसिद्ध खेरा रोग किसकी कमी के कारण होता है? धान का प्रसिद्ध खेरा रोग जो है किसकी कमी कारण के होता है? ये आपका जस्ते की कमी के कारण होता है, ठीक है, जस्ता की कमी के कारण धान में खेरा रोग होता है। क्वेश्चन नंबर 50 है, माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? माफ करो, फाइकोलॉजी में, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो शैवालों का अध्ययन जो है क्या कहा जाता है? शैवालों के अध्ययन या फंगी के अध्ययन, माफ करें, शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 51 है, लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया था? लॉर्ड हार्डिंग द्वारा बंगाल विभाजन जो कि 1905 में हुआ था, इसे कब रद्द किया गया था? 1911 में रद्द किया गया था। 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन किया गया था और इसे रद्द किया था लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने करी थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक या फिर स्थापना किसने करी थी? ए ओ ह्यूम ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई किस प्रसिद्ध मुंबई किस द्वीप पर बसा हुआ है? मुंबई जो है ये किस द्वीप पर बसा हुआ है? तो मुंबई आपका सॉल्सेट द्वीप पर बसा हुआ है, ठीक है। सॉल्सेट द्वीप पर जो है आपका मुंबई बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाम का तारा या भोर का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? शाम का तारा, इवनिंग स्टार या फिर मॉर्निंग स्टार किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज आवृत्ति वाली ध्वनि को क्या कहा जाता है? 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज की ध्वनि जो होती है उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें ऑडिबल ध्वनि या फिर श्रव्य तरंगे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया था? प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने ज्ञात करा था? रोमर ने ज्ञात करा था। क्वेश्चन नंबर 57 है, भारत के प्रमुख समाज सुधारक राजा राममोहन राय की समाधि कहां पर स्थित है? राजा राममोहन राय की समाधि कहां पर स्थित है? तो ये आपकी ब्रिस्टल ब्रिटेन में स्थित है, ठीक है। ब्रिस्टल ब्रिटेन में राजा राममोहन राय की समाधि स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? संविधान सभा की प्रारूप समिति के समक्ष है प्रस्तावना का प्रस्ताव जो है किसने रखा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहां से ग्रहण की गई है? भारत में सरकार की जो संसदीय प्रणाली होती है इसे किस देश से ग्रहण किया गया है? तो इसे जो है ब्रिटेन संविधान से क्या किया गया है? ग्रहण किया गया है। क्वेश्चन नंबर 60 है, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? स्ट्रोम्बोली, स्ट्रोम्बली ज्वालामुखी को कहा जाता है, ठीक है। स्ट्रोम्बली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। एक प्रकार का ये ज्वालामुखी, ठीक है, सक्रिय ज्वालामुखी है स्ट्राम्बलू, स्ट्राम्बली, ठीक है, स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमजद अली खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? अमजद अली खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? सरोद से आपके संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? हॉटेस्ट प्लेनेट आपका पूछा हुआ है सोलर सिस्टम का, तो शुक्र इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखलाया गया हिंदू राजा कौन सा था? तो ऐसा राजा जिसे जो है वीणा बजाते दिखाया गया था उसका नाम था समुद्र गुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? Onam is the famous festival of which state? तो कहां पर मनाया जाता है? ओणम केरल में मनाया जाता है।
एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? एक कटा हुआ हीरा जो होता है किसके कारण जगमगाता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण चमकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो ब्रह्मपुत्र में तिब्बत को तोंगसप, ठीक है, तो सोंगपो नाम से जाना जाता है। तो सोंगपो, तो सोंगपो के नाम से ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण प्रयोग में लाया जाता है? कौन सा दर्पण कहां पर यूज किया जाता है? जो आपकी कारें होती हैं उनकी पास में किया जाता है, ठीक है, जो आपकी पहली होती है, ठीक है, जो साइड में देखने के पीछे देखने के लिए किसका प्रयोग होता है? उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। माफ कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? Resistance of the SI unit, या थोड़ा सा गलत हो गया, ठीक है, एसआई यूनिट पूछी हुई है रेजिस्टेंस की, तो क्या होती है? ओहम आपकी होती है, जिसे किससे डिनोट करते हैं? इससे डिनोट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? Which acid is found in tomatoes? तो टमाटो में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आपका ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? Who was the founder of the Maurya dynasty? तो मौर्य वंश की स्थापना किसने करी थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने करी थी। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, हाइड्रोजन बम किसके द्वारा विकसित किया गया था? हाइड्रोजन बम जो है ये इसकी खोज किसने करी थी? तो इसकी खोज करी थी एडवर्ड टेलर ने। एडवर्ड टेलर द्वारा जो हाइड्रोजन बम की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो कार्बन डेटिंग किसकी आयु का आकलन करने के लिए प्रयोग किया जाता है? जो रेडियो कार्बन डेटिंग का प्रयोग किया जाता है, इसका प्रयोग किसकी आयु पता करने के लिए किया जाता है? जीवाश्म का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जीवाश्म की आयु का पता करने के लिए रेडियो कार्बन डेटिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक पाया जाता है? Which element is found in the most in the sun? तो हाइड्रोजन जो है सर्वाधिक पाई जाती है, करीबन आपकी 70% से अधिक जो है हाइड्रोजन पाई जाती है सूर्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो भारी जल का, हैवी वाटर का जो केमिकल पूरा फॉर्मूला होता है ये आपका D2 होता है, जिसे हम ड्यूटेरियम ऑक्साइड कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो आपका फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था?
बृहद्रथ जो था, बृहद्रथ, बृहद्रथ जो था ये मौर्य वंश का अंतिम शासक था। होम्योपैथी के संस्थापक कौन थे? होम्योपैथी के संस्थापक कौन थे? तो हनीमैन द्वारा जो है होम्योपैथी की स्थापना या फिर होम्योपैथी की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निंद्रा रोग पैदा करने वाला प्रोटोजोआ होता है। निंद्रा पैदा करने वाला प्रोटोजोआ कौन सा होता है आपका? ट्रिपेनोसा। ट्रिपेनोसोमा जो है, अजीब सा नाम है फिर भी याद रखना है, ट्रिपेनोसोमा जो है ये आपका निंद्रा पैदा करने वाला क्या होता है? प्रोटोजोआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? किस व्यक्ति को हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है? कपिल देव को जाना जाता है। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? हर्यक वंश की स्थापना किसने करी थी? तो बिंबिसार ने जो है हर्यक वंश की स्थापना करी थी। Next question most important, Malgudi days पुस्तक के लेखक कौन है? मालगुडी डेज किसने लिखी थी? आर के नारायण ने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉर्मन बोरलॉग पुस्तक किस क्षेत्र में पुरस्कार, माफ करें, नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये आपका कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है और नॉर्मन बोरलॉग जो थे ये कृषि से आपके संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा नेशनल पार्क कहां पर स्थित है? Where is the Kaziranga national park located? तो ये आपका कहां पर स्थित है? आसाम में स्थित है और इसे किसके लिए जाना जाता है? काजीरंगा को एक सींग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? When is the world environment day celebrated? तो विश्व पर्यावरण दिवस जो है हर साल 5 जून को मनाया जाता है। एक अश्व शक्ति एक हॉर्स पावर बराबर होती है, तो किसके बराबर होती है? 746 वाट के बराबर होती है। पक्षियों के अध्ययन को क्या जाता है? पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। ऑर्निथोलॉजी जो है पक्षियों के अध्ययन को कहा जाता है। प्रसिद्ध चीनी यात्री हेनसोंग किसके शासनकाल में भारत आया था? हेनसोंग जो है ये किसके शासनकाल में भारत आया था? तो किसके काल में आया था? हर्षवर्धन के काल में आया था। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? विश्व का सबसे ऊंचा वाटरफॉल कौन सा है? तो एंजिल जलप्रपात जो है विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जो कि कैरोनी नदी पर है, ठीक है, कैरोनी नदी पर है, जो कि वेनेजुएला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की बहन या पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? Sister of earth, twin planet of earth किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है, यानी वीनस को कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संसद के प्रत्येक सदन की कार्यवाही में संसद का सदस्य ना होने होते हुए भी कौन भाग ले सकता है? ठीक है, संसद के प्रत्येक प्रत्येक सदन में सदस्य ना होने के बाद भी ये संसद में भाग ले सकता है। ये कौन होता है? ये आपका महान्यायवादी होता है, जिसे अटॉर्नी जनरल आप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? In which state Losang festival is celebrated? तो लोसांग उत्सव कहां पर मनाया जाता है? सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। विश्व का सबसे छोटा फूल कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा फूल कौन सा है? बुल्फिया फूल जो है यह विश्व का सबसे छोटा फूल है। विश्व का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा फूल होता है रेफ्लेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है यकृत। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा किस भाषा में लिखी थी? बाबरनामा जो है किस भाषा में लिखी गई थी? तुर्की भाषा में लिखी गई थी। मौसम संबंधी घटनाएं वायुमंडल के किस परत में होती हैं? तो मौसम संबंधी जितनी भी घटनाएं होती हैं, बारिश आपका होती है, चाहे जो भी आपका हो, तो किसी में होती हैं? क्षोभ मंडल में आपकी होती हैं, ठीक है, ट्रोपोस्फेयर में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकार किया गया था? फिर से सुन ले, भारतीय संविधान सभा को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकार किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को कब लागू किया गया था? तो भारतीय संविधान को लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? फाह्यान जो है ये किसके शासनकाल में भारत आया था? किसके काल में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था। आज का लास्ट क्वेश्चन, बीबी का मकबरा कहां पर स्थित है? वेयर is the बीबी का मकबरा लोकेटेड? तो बीबी का मकबरा आपका औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। चलिए जल्दी से बताइए हंड्रेड में आपके कितने सही थे? जितने भी क्वेश्चन आपके सही होते हैं वीडियो आपका कमेंट जरूर बताना है। बाकी आपको वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर, वीडियो को शेयर जरूर करना है। बाकी मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।